तो ये सच में यूनिक है। मैं भी पहली बार देख रहा हूँ कि Honda Shine को इस, इस कलर में कि जब आपने सर्विस करवाया था ये बाहर से करवाया था या सर्विस सेंटर?
नहीं, कंपनी कंपनी से बिल्कुल।
अच्छा कंपनी से। तो जैसे कि 125 सीसी की होंडा है आपने कोई और भी बाइक चलाई होगी किसी यार दोस्तों में तो कभी ऐसा फील हुआ है कि नहीं यार ये वाला जो 125 सीसी है वो ज़्यादा बढ़िया या उनकी वाले ज़्यादा बढ़िया? सो हाँ जी दोस्तों, क्या हाल चाल सभी किसी उम्मीद करता हूँ आप लोग सभी होंगे बहुत ही बेहतरीन। तो मैं वापस आऊँ बिल्कुल एक फ्रेश रिव्यू वीडियो के साथ में। सो थंबनेल एंड टाइटल देख के आप लोग को समझ आ ही गया होगा। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So welcome back to the channel guys, this is Sameer Khan and you are watching Moto World. So so, दोस्तों बहुत सारे लोग मुझसे बोल रहे थे कि भाई आप भारी सीसी के ऊपर में जो बाइक है उनकी वीडियोस तो बनाते ही हो, बट आप डेली कम्यूटर वीडियोस नहीं बनाते जो डेली कम्यूटर व्हीकल होती है उनके ऊपर में। तो आज जो इस व्हीकल के बारे में मैं बताने वाला हूँ वो है Honda Shine 125 cc। तो ये बी एस सिक्स model है एंड इसका ओनरशिप एक्सपीरियंस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो ओनरशिप एक्सपीरियंस बताने से पहले थोड़ा सा टेक्निकल स्पेसिफिकेशन मैं बता देता हूँ, ताकि अगर आप इस व्हीकल को आज 2024 में लेना चाहते हो तो आपको क्या क्या टेक्निकल स्पेसिफिकेशन मिलती है, ओनरशिप एक्सपीरियंस वो ओनर से पता करेंगे हम। तो स्टार्ट करते हैं। सो, दोस्तों ये सामने हमारे खड़ी है Honda Shine और 125 सीसी का एंड ये कुछ इस तरीके की चाबी आपको देखने को मिलती है। हालांकि आपको कंपनी से दो चाबी मिलती है, बट ये ओनरशिप एक्सपीरियंस है तो डेफिनेटली जो दूसरी चाबी है वो घर के अंदर में होगी, बट कुछ इस तरीके की चाबी देखने को मिलती है। एंड ये जो व्हीकल है ये स्पेशल एडिशन है, तो आप देख सकते हो इसके अंदर में गोल्डन, आप जनरली देखोगे तो क्रोम का इस्तेमाल होता है, बट यहाँ पे आप देखोगे तो गोल्डन स्ट्रिप्स का पूरा का पूरा इसमें इस्तेमाल हुआ है। तो वो ओनर से पूछेंगे और मेरे ख्याल से ये आपने बहुत ही रेयर बाइक देखी होगी ऐसी जो गोल्डन एडिशन के है। तो सामने से अगर मैं कुछ बात करूँ तो इस तरीके का आपको फ्रंट असेंबली मिलता है जिसके अंदर में आपको हेलोजन लाइट मिलती है, वही आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलते हैं एंड 18 इंच के ट्यूबलेस टायर विथ आपको डिस्क ब्रेक के साथ में सिंगल पिस्टन कैलिपर के साथ मिलते हैं। जो टायर साइज़ है वो है 80 118 और ये ट्यूबलेस टायर है and same kind of tyre आपको पीछे भी मिलता है ट्यूबलेस। तो इसके इंजन स्पेसिफिकेशन की अगर मैं बात करूँ तो ये जो है ये आता है 125 B S six phase two single cylinder air cooled technology के साथ में इंजन, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 10.59 B H P with 11 newton metre torque. And ये जो इंजन है ये आपको जो ए आर आई क्लेम करती है वो करती है 55 की एम पी एल का माइलेज। तो आज हम इस बारे में जानेंगे कि क्या इसका माइलेज मिलता है, कितनी खरी ये उतरती है एंड जो इसका ओनरशिप एक्सपीरियंस होने वाला है ये टोटल होने वाला है 12,000 किलोमीटर का। तो अब विदाउट वेस्टिंग टाइम बुलाते हैं हम ओनर को एंड पूछते हैं कुछ सवाल एंड जानते हैं उनके जवाब।
सो दोस्तों, स्वागत करते हैं हम अपने चैनल पे विनय जी का। तो विनय जी, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। तो मेरा सबसे पहला जो सवाल है, जैसा कि मैं देख सकता हूँ कि ये होंडा थोड़ा सा अलग कलर में है और मुझे ये जानना है कि आपने ये कौन से साल में ख़रीदा था और जब आपने इसे ख़रीदा था तो लगभग कितने पैसे का, मतलब क्या प्राइसिंग आपको लगी थी?
मैंने इसको 2023 में लिया था जनवरी मंथ में।
हम्म।
उस टाइम हमने इसको एक लाख तीन हज़ार रुपये में लिया था।
एक लाख तीन हज़ार रुपये।
तीन हज़ार रुपया ऑन पेपर।
तो मैं यहाँ पे देख सकता हूँ कि जनरली जो मैंने Honda Shine देखी है उसमें ना सिल्वर कलर आता है, इसके अंदर में गोल्डन आ रहा है, तो मतलब ये कोई स्पेशल?
ये स्पेशल एडिशन था और बहुत नया लुक करके आया हुआ था, हमको काफ़ी पसंद आया, है ना। एक तो सबसे पहले इसमें जो ये गोल्डन कलर का दिया हुआ था, मार्केट में बहुत कम था, तो हमने इसको अपना स्पेशल समझ करके, ये यूनिक आइटम समझ के मैंने इसको लिया।
हाँ हाँ। हम्म। तो ये सच में यूनिक है, मैं भी पहली बार देख रहा हूँ कि Honda Shine को इस, इस कलर में। अच्छा, मुझे ये जानना है कि ये टोटल कितना किलोमीटर चल चुकी है?
ये अभी तक मैंने बारह हज़ार किलोमीटर इसको चलाया है।
तो ठीक है दोस्तों, दिखा देता हूँ मैं आपको, 12000 किलोमीटर ये चल चुकी है, जैसे कि आप देख सकते हो मीटर में 12000 किलोमीटर चल चुकी है। तो लगभग काफ़ी अच्छा खासा आपको जानने को मिलेगा। तो आ, मुझे ना आपसे ये जानना है कि जैसे ये 12000 में आपने काफ़ी सारी सर्विसेज करवाई होंगी, तो आ, मतलब लगभग मेरे ख्याल से चार तीन से चार सर्विस हो चुकी होगी, है ना?
बिल्कुल बिल्कुल। चार सर्विस चार सर्विस मैंने करवाया।
तो मुझे ये जानना है कि इसमें जो सर्विस का पैसा लगता है, मतलब कितना कॉस्टिंग आती है इसके सर्विस की?
सर्विस की पैसा तो बहुत कम आती है, लगभग हमको लगता है अठारह सौ रुपया में इसका एक सर्विस मैंने करवाया है।
अच्छा, एक सर्विस का लगभग 1800 कॉस्ट आता है।
अठारह सौ रुपया।
और ये कितने किलोमीटर पे सर्विस हो जाती है?
सर्विस तो इसको मैंने पहला सर्विस चार हज़ार किलोमीटर पे करवाया था, उसके बाद फिर चार हज़ार पे करवाया, फिर चार हज़ार पे करवाया।
अच्छा, कि जब आपने सर्विस करवाया था ये बाहर से करवाया था या सर्विस सेंटर से?
नहीं, कंपनी कंपनी से, बिल्कुल।
अच्छा, कंपनी से। तो एक अच्छा, एक चीज़ यहाँ पे मैं पूछना चाहूँगा, जैसे कि सर्विस सेंटर वाले लोगों का मानना है कि जल्दी बातें सुनते नहीं हैं, तो जब आप इसको सर्विस करवा रहे थे तो ऐसा हुआ कि यार सर्विस सेंटर में मेरा जो एक्सपीरियंस है वो ख़राब निकला या मेरी बातें नहीं सुनी जाती है, या फिर ऐसा कि नहीं जो मैंने बोला वैसे ही उन्होंने काम किया?
नहीं नहीं, सर्विस सेंटर में तो इसका लोग काम करता है, बढ़िया से करता है।
बिल्कुल परफेक्ट।
हम लोग अपने हिसाब से ले जाकर गाड़ी को दे देते हैं, फिर वो लोग सर्विस करके अच्छा से हम लोगों को दे देता है, पूरा चेक करके देता है सर्विस करके।
तो मतलब आप कंपनी के सर्विस से एकदम सेटिस्फाइड हो।
बस बिल्कुल बिल्कुल।
एक एवरेज की बात मैं पूछूं जो सबसे लोग जानना चाहते हैं, क्योंकि इन बाइकों में डेली कम्यूटर में सबसे बड़ा जो रोल होता है कि मुझे एवरेज बहुत मैटर करता है, तो इसका एवरेज कितना आता है? कंपनी तो इसका पचपन बोलती है, क्या रियल टाइम में देता है?
देखिए, रियल टाइम तो ये है कि मैंने इसका आज तक एवरेज चेक नहीं किया, तेल डाला और चलते रहा, लेकिन लगभग हमको लगता है पैंतालीस पचास से कम इसका एवरेज नहीं देता होगा।
हम्म। नहीं देता, मतलब पैंतालीस दे देता है आपके अंदाज़न में।
हाँ, पैंतालीस दे देता है,
ये बी एस सिक्स model है, इसमें रिजर्व तो आता नहीं है, तो कभी ऐसा परेशानी हुई है कि यार पता ही नहीं चलता।
नहीं आता है।
जैसे जनरली लोगों को आदत होती है कि रिजर्व वाला गाड़ी लेने का, कार्बोरेटर वाला, तो आपको बी एस सिक्स के बाइक से कोई दिक्कत आई है कभी कि यार
नहीं, ऐसा तो कोई दिक्कत नहीं है, मैंने इसको तेल रखा है बराबर, परफेक्ट चलता है।
तो एकदम परफेक्ट चलती है। और इंजन का परफॉर्मेंस कैसा है, भागती है ये?
हाँ, ये तो पिकअप पूरा देता है।
तो जैसे कि 125 सीसी की होंडा है, आपने कोई और भी बाइक चलाई होगी किसी यार दोस्तों में, तो कभी ऐसा फील हुआ है कि नहीं यार ये वाला जो 125 सीसी है वो ज़्यादा बढ़िया है या उनकी वाले ज़्यादा बढ़िया है?
अरे अब तो कहें तो मैंने जब शादी हुआ था ना 2012 में, तो उस टाइम भी मैंने साइने लिया था, तो उस टाइम भी साइन मैंने चलाया, बाकी गाड़ियों से अच्छा परफॉर्मेंस रहा।
हम्म हम्म।
और फिर जब मैंने उसके बीच में बुलेट भी रखा, बुलेट का भी परफॉर्मेंस लगभग ठीक रहा, लेकिन एवरेज के चलते उसको बेच करके मैंने फिर इस गाड़ी को लिया और डेली यूज के लिए सबसे सुपर फास्ट गाड़ी मैंने इसको समझा। और पर डे हमको फील्ड में चलना था, इसलिए मैंने इस गाड़ी को चुना।
मैं ये जैसे इतना किलोमीटर आप चलाते हो तो बहुत ही एक सटीक सवाल होगा कि आपका जो सस्पेंशन है डेली जितना ज़्यादा जाते हो तो कंफर्टेबल है सीट और सस्पेंशन?
सस्पेंशन कंफर्टेबल है, लेकिन बट अब एक माह से थोड़ा सा इसका अगला जो सौकर है इसमें थोड़ी सी आवाज़ आने की, थोड़ा खट सा आवाज़ आता है बस, लेकिन बाकी कोई दिक्कत नहीं आती।
अच्छा, खड्डे पे ज़्यादा आवाज़ आती है। अच्छा, इनका जो टायर आता है ये तो अभी कंपनी वाले टायर ही होंगे क्योंकि बारह हज़ार पे तो नहीं चेंज हुए।
हम्म, कंपनी वाले टायर
तो ये टायर कैसा है? अभी आपने एक साल के अंदर में सर्दी, गर्मी और बरसात पूरा देखा होगा, तो कभी ऐसा लगा कि यार टायर पे कंपनी को काम करना चाहिए, फिसल रही है या फिर ऐसा कुछ?
नहीं, ऐसा तो कहीं कुछ नहीं लगा, मेरे ख्याल से बढ़िया चला, ग्रिपिंग पावर भी इसका बहुत बढ़िया रहा।
एकदम बढ़िया ग्रिप आ रही है। इतने टाइम में कभी आपको ऐसा लगा इस गाड़ी से कि मुझे इस चीज़ में दिक्कत आ रही है या फिर कंपनी से, कंपनी को इस चीज़ के बारे में इसमें ठीक करना चाहिए, आवाज़ खटपट खटपट कुछ भी या वाइब्रेशन कुछ भी?
नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं लगा, जो कंपनी बनाया है अच्छा बनाया है और गाड़ी चलती भी बढ़िया है। अब थोड़ा सा वाइब्रेशन वही जब हम बहुत आगे चलते हैं, जब साठ से ऊपर चलते हैं तो थोड़ा सा वाइब्रेशन आती है गाड़ी में,
आपको वाइब्रेशन वगैरह? हम्म। तो वो तो खैर इसमें नॉमिनल है, इतना हल्का फुल्का तो आना है।
बस।
तो बाकी ओवरऑल आप बाइक के बिल्ड क्वालिटी और पूरा ऑल ओवर सेटिस्फाइड है?
बिल्कुल।
अच्छा, एक वर्डिक्ट में अगर मैं आऊँ तो अगर किसी को लेना हो ये गाड़ी तो आज के टाइम में क्या कहते हो आप, इसे लेना चाहिए या फिर दूसरी किसी पे जाना चाहिए?
नहीं, लेना चाहिए।
एक अगर आपको इसमें चेंज करने के लिए कुछ बोला जाए, जैसे कंपनी से आपकी डिमांड हो कि इसे चेंज करना है, तो कैसा, क्या चीज़ आप चेंज करवाना चाहेंगे, जैसे या, या फिर जैसी है वैसी ही रहना चाहेंगे?
नहीं, थोड़ा सा हैंडल में इसका जो है ना, हैंडल का कुछ क्वालिटी चेंज होना चाहिए, लगे कि मैंने इसको अच्छा से पकड़ के बैठा हुआ है उस टाइप थोड़ा सा।
अच्छा, तो थोड़ा सा रेज्ड हैंडल चाहिए ऊपर का।
हाँ,
अच्छा, इस गाड़ी में सी बी एस टेक्नोलॉजी आता है ब्रेक में, जैसे कॉम्बो ब्रेक सिस्टम। आजकल की जो नई गाड़ी आ रही है उसमें ए बी एस आता है, तो कभी आपको ब्रेकिंग में ऐसा लगा कि यार कॉन्फिडेंस नहीं मिल रहा है या ब्रेक मारने में भाग तो जाती है पर ये रुकने में थोड़ा सा टाइम लगाती है?
नहीं, ऐसा कोई कुछ नहीं है, जो इसका ब्रेक दिया हुआ है एकदम कंफर्टेबल ब्रेक है, जहाँ मारते हैं वहाँ रुक जाती है, फिसलती नहीं है, परफेक्ट।
तो कभी एकदम परफेक्ट ब्रेकिंग है।
तो दोस्तों लगभग ये थी सारी की सारी इसमें ओनरशिप एक्सपीरियंस। और एक चीज़ और पूछना चाहूँगा, जैसे कि जो ये व्हीकल है इसका जो टैंक है वो कितने लीटर का पूरा टैंक आता है?
ये टैंक है हमको ख्याल से बारह लीटर की है।
बारह लीटर के आसपास। तो आपको ऐसा लगता है कि सफिशेंट है या और ज़्यादा होना चाहिए?
ना ठीक है, सफिशिएंट है टैंक, ठीक है,
एकदम बढ़िया, आपका जितना डेली रूटीन है उसमें आपका पूरा निकाल देगा।
हाँ ठीक।
सो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में जितनी भी इंफॉर्मेशन थी वो सारी की सारी मैं दे पाया। हालांकि जो ओनर थे आ, उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से कोऑपरेट किया, जितने भी मेरे सवाल थे सारे के सारे जवाब दिए और उम्मीद करता हूँ काफ़ी हद तक डाउट आपके भी क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको लगता है कि कुछ रह गया है तो भाई टेंशन वाली कोई बात नहीं है, दोबारा ओनरशिप बना देंगे आ, किसी और इंसान से जो उन्होंने और भी ज़्यादा इस व्हीकल को चलाया होगा। तो कमेंट सेक्शन आपका खुला है, आपके क्या सवाल है, आपकी क्या राय है इस व्हीकल के लेके, तो आप मुझे आ, बता सकते हैं उस बारे में। तो अगर आपको ये वीडियो किसी भी रीज़न से अच्छी लगी तो भाई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि बहुत सारे लोग वीडियो देख तो लेते हैं, सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो अब इसी नोट पे मैं इस वीडियो को करता हूँ यहीं पे एंड। एंड प्लेलिस्ट में और भी बहुत सारी व्हीकल की वीडियो है, तो आप चैनल पे ज़रूर चेकआउट करके जाना। एंड कंटेंट आपको पसंद आता है तो सब्सक्राइब बिल्कुल करना ना भूलें। तो मिलते हैं हमारे ऐसी किसी नेक्स्ट रिव्यू में। Till then bye bye.